हेलो नमस्कार, मैं मुकेश और मौजूद हूं आज रायबरेली की नगर पालिका में, जहां की चुनाव की सरगर्मियां बहुत तेजी से हैं और एक ऐसे कद्दावर नेता मनोज पांडे, जिनको कोई उनकी कोई जानने का मोहताज नहीं है, एक ऐसे नेता जो तीन बार से विधायक रहे हैं और एक पूर्व कैबिनेट मंत्री रहे हैं, और उनके ही घर से उनके छोटे भाई अमिताभ पांडे उर्फ रिंकू भैया आज हमारे साथ हैं और आज चुनाव के बारे में बहुत सारी इनसे चर्चाएं करेंगे, क्योंकि कहा जाता है कि रिंकू भैया पिछली 2017 में भी चुनाव लड़ना चाहते थे, लेकिन किन्हीं कारणों की वजह से चुनाव नहीं लड़ सके, तो उन्हीं कई सारे मुद्दों पर आज हम उनसे बातें करेंगे। रिंकू भैया, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद।
तो इस चुनाव में आपके सबसे पहले मुद्दे क्या हैं?
इस चुनाव में मुद्दे हैं कि जो नगर पालिका में दुश्वारियां हैं, नगर पालिका में खस्ताहाल रोडें हैं, जो बारिश के दिनों में नगर पालिका के विभिन्न वार्डों में मोहल्लों में जल भराव होता है, उसको दूर करना है। जो हमारे बड़े भाई डॉक्टर मनोज कुमार पांडे जी ने नगर पालिका में एक पहचान दिया था, एक स्वच्छ नगर पालिका, जिस नगर पालिका को उन्होंने 400 से लेकर के पायदान से लेकर के तीसरे नंबर की पायदान में पहुंचानी थी, वो सब हमारे सामने चुनौतियां हैं, उसको हमको दूर करने के प्रयास करना है। और हमारे साथ इस रायबरेली की आवाम जनता है और हम सब लोग मिल कर के उस रायबरेली को सजाने का काम करेंगे।
तो सबसे बड़ा सवाल जो लोगों के मन में है, क्योंकि मैं अभी रायबरेली में कई, कई लोगों लोगों से मिला हूं, कि जो यहाँ की जो सपा की पार्टी है वो दो धड़ों में बट गई है। कई सारे पुराने कार्यकर्ता टूट के कांग्रेस में चले गए हैं, जैसा कि आप अभी जानते हैं। तो इस टूटी हुई पार्टी जो दो धड़ों में बट चुकी, उसको आप कैसे समेटने की कोशिश करेंगे?
पूरी समाजवादी पार्टी एक धड़े में है, एक साथ है और उसका उदाहरण आज यहाँ पे दिख रहा है। समाजवादी पार्टी के जितने हमारे फाउंडर मेंबर हैं इस शहर ज़िले के, वो सब लोग आज यहाँ बैठे हुए हैं, आपके सामने हैं, कहीं कोई बंटवारा नहीं। समाजवादी पार्टी एक है और राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे अखिलेश यादव जी के नेतृत्व का और हमारे जो समाजवादी पार्टी का झंडा है उसको बुलंद करेंगे। वो आपको चार मई को जब वोट पड़ेगा और जब वोट तेरह मई को खुलेगा तो वो आपको खुद ही दिखेगा।
तो हमारा अगला सवाल है कि जैसे मनोज कुमार पांडे भी यहाँ से चेयरमैन रहे हैं और उन्होंने अभी मैं भाषण में भी सुन रहा था कि कई सारे उन्होंने प्रश्न भी लगाए हैं कि अगर आपका प्रत्याशी या आप समाजवादी पार्टी इस चुनाव को जीतती है तो जो उनके सपने नहीं पूरे हुए हैं तो उनको किस तरह से पूरा करेंगे आप?
देखिए, अभी जीता जागता उदाहरण है कि किले के बाजार से और कहारो कड्डे रोड, हम लोग नगर पालिका में न रहते हुए भी, हम लोग विधायक रहते हुए ना भी इस रोड को उन्होंने बनवाया है। तो ये हमारा शहर है, हमारे लोग हैं, चुनौतियां हैं और प्राथमिकताएं हैं कि शहर को हमको सजाना है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो पूर्व में पार्टियां रहीं या पूर्व में अध्यक्ष रहे, वो लकीर खींच के विकास करने का काम किए हैं। उस लकीर को हमको मिटाना है और हमको वो पहचान देना है कि जो हमारे मनोज भैया जिस समय नगर पालिका अध्यक्ष थे तो वो विकास चौंतीस वार्ड में एक साथ होता था, वही पहचान वही चुनौती हमको फिर स्वीकार करनी है और एक साथ विकास सारे वार्डों में हमको कराना है।
और सबसे बड़ा सवाल जो लोगों की ट्रैफिक की समस्या को लेकर है कि अभी रायबरेली में हम देखते हैं कि ट्रैफिक की समस्या सबसे ज़्यादा चल रही है।
जो भी लोगों के साधन होते हैं वो बीच रोड पे खड़े होते हैं क्योंकि पार्किंग नहीं है, तो उस समस्या को आप कैसे दूर करेंगे?
देखिए, जब हमारे बड़े भैया चेयरमैन थे मनोज पांडे जी, तो उन्होंने एक ये शासन को ये प्लान भेजा था कि जो सुपरमार्केट का पार्क है, उस सुपरमार्केट के पार्क के अंदर तीन फ्लोर की भूमिगत पार्किंग बना दी जाए और गाड़ियाँ उसके नीचे चली जाए, जाम की समस्या ख़त्म हो जाएंगी। अब हमारा भी कोई भी परिवार जब शहर में आता है मार्केट करने, सामान खरीदने, तो उसके पास समस्या है गाड़ी कहाँ खड़ी करे, तो वो रोड पे खड़ी करेगा। आज ये स्थिति है कि रोड पे गाड़ी खड़ी करके वो हमारा व्यक्ति, हमारे भाई जब कहीं अंदर जाते हैं तो पीछे से पुलिस वाले आकर के फ़ोटो खींच लेते हैं और पाँच हज़ार रुपये का चालान कर देते हैं। तो सबसे पहली प्राथमिकता ये होगी कि हम कहीं एक अच्छी पार्किंग शहर में, बाज़ार में बनाएं, जिससे हमारे जो नगरवासी हैं उनको सुविधा मिले और उनकी गाड़ियाँ आराम से खड़ी हो सके।
और रोज लोगों की जो रोज़मर्रा की ज़रूरतें हैं, नाली है, सड़क है, पानी है, जल है, नल है और पीने का पानी, जैसा कि अभी हमने भाषण में भी सुना था माननीय जी के, उन्होंने कहा था कि सबसे बड़ी समस्याएं हैं, तो कहीं ना कहीं लोग ठगे गए हैं। इससे पहले जो अध्यक्ष रहे हों या चाहे जो रहे हों, लोग अपने वादे तो कर देते हैं लेकिन हो सकता है कि वो पूरे नहीं होते हैं, तो उस पर आप कैसे इन चीज़ों को दूर करेंगे?
देखिए, अभी पूर्व में अमृत योजना के तहत जो पाइपलाइनें शहर में बिछाई गई हैं, उसमें बहुत बड़ा धन का दुरुपयोग हुआ है, बंडरबाट हुआ है, कहीं पर भी स्वच्छ पानी नहीं आ रहा है। आप नए मोहल्ले जो बसे हैं उसमें पाइपलाइन बिछी है, सब में लीकेज है, सब में पानी आ रहा है। और जो ये एक सपना दिखाया गया था कि आरओ का पानी घर घर पहुंचाएगा, हमको लगता है कोई भी व्यक्ति ये नहीं कर सकता कि हमारे यहाँ स्वच्छ पानी है। जो हमारे यहाँ पुरानी लाइनें थी उससे भी ख़राब पानी इस समय आ रहा है, पूरी लाइनें चोक हैं, स्वच्छ पानी कहीं नहीं मिल रहा है। लेकिन ये पूरा काम हो चुका है। हम लोग ये प्रयास करेंगे कि जो लाइन जहाँ चोक हुई है उसको रिपेयर करवा के और छोटे-छोटे नलकूप, छोटे-छोटे नलकूप वार्ड में लगाए जाएं, जिससे वहाँ के लोकल लोगों को पानी मिले। क्योंकि ये जो टंकियाँ हैं ये पुरानी लाइनें ध्वस्त हो गई हैं, छोटे नलकूप लगा के नई पाइपलाइन बिछा के स्वच्छ पानी हम देंगे। इस शहर को स्वस्थ, स्वच्छ और अच्छा एक शहर बनाने का प्रयास करेंगे।
और एक और सवाल है कि अभी जो भाजपा सरकार में सबसे बड़ा जो शिक्षा को लेकर जो बदलाव हुए हैं, तो कई सारे इतिहास मिटाए जा रहे हैं, चाहे मुगलों का इतिहास रहा हो या और भी कई सारे इतिहास हैं जिनमें कई सारे बीच में बहुत सारी चीज़ें आएंगी, तो उस उस चीज़ को आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, शिक्षा नीति में बदलाव किया गया है, शिक्षा नीति के बदलाव को हम स्वीकार करते हैं, लेकिन हमारे किसी पूर्वज की, हमारे इतिहास को बदलाव करना वो गलत है। अगर ताजमहल बना है तो उसको कोई अस्वीकार नहीं कर सकता, कुतुब मीनार बना है तो उसको कोई अस्वीकार नहीं कर सकता, लाल किला बना है तो उसको कोई मिटा नहीं सकता। वो सभी धर्म का प्रतीक है, शांति का प्रतीक है, प्रेम का प्रतीक है, सौहार्द का प्रतीक है। इसलिए इतिहास पन्नों से मिटाया जा सकता है, लेकिन लोगों को दिलों से नहीं मिटाया जा सकता।
जी, एक लास्ट आखिरी सवाल है कि मनोज कुमार पांडे जैसे कई सारा विकास का काम किए हैं, तो तीन ऐसे काम जो उन्होंने अपने कार्यकाल में बहुत अच्छे किए हों, तीन काम।
उनके सबसे अच्छे कार्यकाल में रही कि शहर में जब वो नगर पालिका अध्यक्ष बने तो उन्होंने प्राथमिकता दी थी सीसी रोडों की। उनकी ही वो उपज थी कि सीसी रोड जहाँ पे ज़्यादा जल भराव होता है वहाँ सीसी रोड बनवाई जाए। उसका एक उदाहरण सब्जी मंडी में आप जाइए, सब्जी मंडी से अचार वाली गली से होते हुए कहारो कड्डे तक जो रोड आज बनी है सीसी रोड, मनोज पांडे जी की देन है। आज उनका कार्यकाल ख़त्म हुए लगभग 12 से 14 वर्ष हो रहा है, लेकिन आज भी वो रोड वैसे की वैसी है। तो एक वो प्राथमिकताएं सबसे अच्छा उनका थी कि उन्होंने सीसी रोड का निर्माण कराया। दूसरा, शहर के जितने चौराहे थे वहाँ पे जलने वाले पेड़, फवारे, सौंदर्यीकरण, हमारा शहर सुंदर लगने लगा था। तीसरा, उन्होंने काम किया था कि छोटे-छोटे एक नया उपयोग किया था कि जैसे मोहल्ले में जैसे खतराना है हमारा, खतराना काफ़ी ऊंचाई पे है, वहाँ पे पानी नहीं पहुँच पाता, पुराने एरिया होने के कारण वहाँ नाले नालियाँ और पाइप चौक भस्टी। तो उन्होंने एक नई चीज़ लाई थी कि छोटे नलकूप लगा करके मोहल्ले में और नई पाइपलाइन बिछा करके लोगों को जल आपूर्ति किया जाए, स्वच्छ जल दिया जाए। तो तीन प्राथमिकताएं उन्होंने की थी और दोनों और वो तीनों सफल रही, लेकिन आज उस पर कोई अमल नहीं किया।
जी, तो इमरान भाई कोई सवाल?
अमिताभ जी, एक सवाल यहाँ कई लोगों से हम लोगों ने पूछा है और कई लोगों ने हमको एक सवाल बताया है। वो सवाल ये है कि रिंकू भैया से पूछिएगा कि ये जो टाउन हॉल है, ये टाउन हॉल है, ये व्यावसायिक शहर में आता था नगर पालिका में कभी, लेकिन इसका जो है आज इस तरह से हो गया है कि ये व्यावसायिक तो छोड़िए, यहाँ कोई आना नहीं चाहता और यहाँ कोई उस तरह का धंधा या उस तरह नगर पालिका आएगी तो यहाँ क्या अपने कार्यालय व जो पुरानी जैसे नीति होती थी, क्या उस पर कोई काम करेगी?
देखिए, टाउन हॉल जो है, टाउन हॉल का मकसद यही था कि नगर पालिका की एक विभाग, एक यूनिट यहाँ बैठे, नगर पालिका के कार्यालय का संचालन हो। 2012 में जब हम लोग यहाँ चुनाव लड़े थे, राफे चचा साथ में बैठे थे, उस समय ये इस एरिया में जब हम लोग वोट मांगने आते थे तो उस समय के जो प्रत्याशी थे उन्होंने यही बात पे वोट मांगा था कि हम जब चेयरमैन बन जाएंगे तो नगर पालिका के एक ऑफिस यहाँ पे लाया जाएगा, यहाँ नगर पालिका के कर्मचारी बैठेंगे और जब ऑफिस आएगा तो निश्चित तौर से वहाँ साफ़ सफाई होगी, वहाँ का विकास होगा, लोग वहाँ दुकानें और व्यवसायिक वहाँ चलेगा। लेकिन समस्या ये है कि जब वो अपने वादे पूरे नहीं कर पाए, मैं उनकी बात लगन अब नहीं करूँगा, मैं ये प्रयास ज़रूर करूँगा। और ये बड़े भैया ने कहा है कि अगर आप चेयरमैन आपका हमारे पार्टी का जीतता है तो एक नगर पालिका का कार्यालय टाउन हॉल में आएगा, नगर पालिका के कर्मचारी यहाँ बैठेंगे और अध्यक्ष भी यहाँ बैठेगा और लोकल लोगों से यहीं मिलेगा। हमारा कोई भाई कहारो अड्डे से होते हुए कैपरगंज जाने की उसको दिक्कत नहीं होगी, वो हो सकता है यहीं कर्मचारी मिले, उनकी यहीं समस्या हो दूर हो और यहीं उनकी सुनवाई हो।
तो ये थे हमारे साथ में मनोज कुमार पांडे जी के भाई अमिताभ पांडे जी, जिनको रिंकू भैया के नाम से भी जानते हैं। और बहुत सारे वादे हैं और बहुत सारी तैयारियां हैं, क्योंकि चुनाव का बिगुल बज चुका है। पारसनाथ जी यहाँ से प्रत्याशी बनाए गए हैं, सपा के प्रत्याशी। हालांकि यहाँ पे दो धड़ों में जो सपा है बिखरी हुई दिख रही है, लेकिन समाजवादी पार्टी की कोशिश यही है कि सभी को एक धड़े में लाया जाए और यहाँ से सपा प्रत्याशी को जिताया जाए। मैं Mukesh Kumar, bureau report, Newswala.